हेलो स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है YRS Class में। स्टूडेंट, विज्ञान का जो दूसरा पाठ है अम्ल, क्षारक एवं लवण, इस पाठ का जो है जो महत्वपूर्ण प्रश्न है जो परीक्षा में पूछे जा सकते हैं उन सभी का उत्तर मैं बता रहा हूँ। इसके पहले हमने जो है एक वीडियो बनाया था, अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, आप जो है जाके देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में दूसरा वीडियो बना रहा हूँ जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप लोग जो है उन जो बताऊँगा उसे आप जो है अच्छे से याद कर लीजिएगा। स्टूडेंट, महत्वपूर्ण प्रश्न है कि प्रश्न कहा जा रहा है कि धावन सोडा का रासायनिक नाम तथा अणुसूत्र लिखिए। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। कह रहा है कि जो धावन सोडा है उसका जो है रासायनिक नाम और अणुसूत्र लिखिए या फिर बताइए। तो उत्तर आपको इसलिए इस तरह से लिखना है स्टूडेंट कि धावन सोडा का रासायनिक नाम, तो नाम क्या होता है उसको बोलते हैं सोडियम कार्बोनेट। क्या बोलते हैं? अगर आपसे पूछा जाए कि धावन सोडा का रासायनिक नाम क्या है तो आपको बताना है कि धावन सोडा का रासायनिक नाम सोडियम कार्बोनेट होता है। तो इसमें देखिए ये तो रासायनिक नाम हो गया, इसमें पूछ रहा है कि अणुसूत्र भी लिखिए, तो आगे उसके लिखेंगे तथा अणुसूत्र N A two C O three into ten H two O होता है। देखिए इसमें स्टूडेंट हमसे दो चीज़ पूछा गया था, रासायनिक नाम और अणुसूत्र। तो हमने बताया कि धावन सोडा का रासायनिक नाम क्या होता है, सोडियम कार्बोनेट होता है, तथा अणुसूत्र N A two, N A two C O three into ten H two O होता है। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, इसे आप लोग अच्छे से याद कर लीजिएगा। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है स्टूडेंट, धावन सोडा से रिलेटेड क्वेश्चन है। कह रहा है कि प्रश्न है कि धावन सोडा बनाने का रासायनिक समीकरण तथा इसका एक उपयोग भी लिखिए। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टूडेंट। इसमें कहा जाए कि जो धावन सोडा है इसका केवल जो है रासायनिक समीकरण, मतलब हमें केवल रासायनिक समीकरण लिखना है और इसका एक उपयोग भी लिखिए। तो उत्तर लिखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला भी। कह रहा है तो रासायनिक समीकरण केवल का है, तो हम लिखेंगे उत्तर में कि धावन सोडा का रासायनिक समीकरण। तो, तो यहाँ पे लिखेंगे, देखिए समीकरण कह रहा है, मतलब कि ऐसा हमें समीकरण बनाना है जिससे कि धावन सोडा बने। N A O H, N A O H को क्या बोलते हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड, और plus C O two, C O two को क्या बोलते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड। यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड का क्रिया हम कार्बन डाइऑक्साइड से कराते हैं तो क्या बनता है, N A two C O three और क्या बनता है, अ, क्या बनता है, plus H two O. N A two C O three क्या बोलते हैं, सोडियम कार्बोनेट, और ये प्लस हमारा क्या बन रहा है, जल बन रहा है। तो यही चीज़ कहा गया था कि धावन सोडा बनाने का रासायनिक समीकरण लिखिए। तो यह, ये हमारा क्या बन रहा है, ये सोडियम कार्बोनेट। सोडियम कार्बोनेट को ही क्या बोलते हैं? धावन सोडा। तो ये हमारा रासायनिक समीकरण हो जाएगा। यानी हम सोडियम हाइड्रोक्साइड का जब क्रिया कराते हैं कार्बन डाइऑक्साइड के साथ तो क्या बनता है? सोडियम कार्बोनेट बनता है प्लस जल बनता है। तो ये हमारा एक रासायनिक समीकरण हो जाएगा। उसके बाद इसमें देखिए रासायनिक समीकरण हमने बता दिया, कह रहा है कि इसका एक उपयोग भी लिखिए। तो हमने यहाँ पे तीन उपयोग बताया है। तो हो सकता है एग्जाम में आपसे एक से ज़्यादा पूछ ले तो आप जो है तीनों लिख दीजिएगा, यानी कि तीन पूछे तीन लिखिएगा, दो पूछे दो लिखिएगा, अगर एक पूछे तो एक, एक लिखिएगा। तो हम यहाँ पे तीन आपके लिए बता दे रहे हैं। तो उपयोग में आप हेडिंग डालिएगा, उसके बाद नंबर एक में लिखिएगा धावन सोडा का उपयोग कपड़े धोने में होता है। नंबर दो, नंबर दो है जल की कठोरता दूर करने में, यानी कि धावन सोडा का जो उपयोग होता है दूसरा वो है जल की कठोरता दूर करने में। नंबर तीन, इसका उपयोग, इसका मतलब धावन सोडा का उपयोग आँखों की दवाई बनाने में किया जाता है। यहाँ पे हमने तीन आपको उपयोग बताया है, इन तीनों में जितना पूछा जाए एग्जाम में उतना ही लिखिएगा। यहाँ पे देखिए एक पूछा गया था, अगर एग्जाम में एक आ जाए तो इन दोनों, इन तीनों में से कोई भी आप लिख दीजिएगा। तो जो हमने अभी स्टूडेंट आपको जो है ये वाला क्वेश्चन बताया, इस क्वेश्चन का आंसर अभी अभी आपको बताया, और ये वाला भी आपका जो प्रश्न है इसका उत्तर हमने अभी बताया। तो ये दोनों प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, कोई भी प्रश्न, प्रश्न जो है परीक्षा में पूछा जा सकता है। तो आप लोग अच्छे से कॉपी में लिख लीजिएगा, और जो हमने अभी बताया है जैसे हमने लिखा है इसे इस तरह से आप जो अच्छे से कॉपी में लिख लीजिएगा और याद कर लीजिएगा। तो उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दें, और अगर किसी तरह का कोई प्रॉब्लम है तो दिए गए नंबर पर आप जो हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.